हेलो फेंट्स वेलकम टू माई टैक सपोर्ट चैनल फेंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक ऐसे अप्लिकेशन के वारे में जिसकी मदद से आप काफी स्मार्ट यूजर बन सकते हैं अपना काफी सारा टाइम बचा सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को लाच तक आपको बता देता हूँ, so friends कई बार क्या होता है हमारे phone की setting है उसके अंदर हमको बार बार जाना होता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, normally यहां से अगर हम जाएं तो यहां पर setting पर click करना होगा, setting के बाद यहां पर आएंगे और यहाँ पर हमें जहाँ पर भी जाना है about phone में जाना तो यहाँ हमें सब में आना पड़ेगा लेकिन इस application की मदद से हम चाहें तो यहाँ से कुछ shortcut create कर सकते हैं जो कि directly shortcut हो और आप direct ही about phone या फिर जिसका भी आप shortcut create करते हैं वहीं पर पहुँचेंगे तो simple यहाँ पर अगर हम आते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं हमें काफी option मिल जाते हैं जैसे कि यहाँ पर file and folder का हम यहाँ पर shortcut create कर सकते हैं application का कर सकते हैं setting का कर सकते हैं common executor का कर सकते हैं contact message template इसके लाब भी यहाँ पर काफी कुछ दिया हुआ तो about फोन पर पर क्लिक करेंगे और यहां से प्लस बाले icon पर क्लिक करेंगे अब यहां से क्या होगा जो about phone है उसका एकUM क्र सकता है जिसका एक उद्सक्रकाट क्रिये हो चुका है तो जो directly हम जैसी shortcut पे click करेंगे तो ठीक उसी location पे पहुँच जाएंगे अपना time बचाते हुए क्योंकि यहाँ पर about phone में आने के लिए भी हमें यहाँ पर काफी कुछ करना पड़ता है यहाँ पर हमें setting में जाना होता है उसके बाद यहाँ पर about phone का option आता है इसी तरह से हम यहाँ पर यहाँ से हम काफी सारे shortcut create कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर करें नए वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ ही साथ बैल आइकोन को दबाएं जिससे कि हमारी लेटेस वीडियो की notification आ यह थैंक यू बैंस